नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर, मैं हूं आदेश पुरी। अभी सबसे बड़ी खबर आ रही है कि मोहम्मद shahabuddin, जिनका शनिवार को सुबह निधन हो गया था कोरोना के चलते, उन्हें दिल्ली हाई कोर्ट के आदेश के पास आईटीओ के पास एक कब्रगाह में दफन कर दिया गया है, सुपुर्द खाक कर दिया गया है। आपको बता दें कि परिवार वाले जो हैं और ख़ासकर उनके बेटे Osama Saheb जो हैं, वो लगातार अपने पिता के सुपुर्द खाक जो है सिवान लाकर करना चाहते थे और इसके लिए वो हाई कोर्ट भी गए थे। उनका कहना था कि जब उनके पिता आरटीपीसीआर टेस्ट में कोरोना निगेटिव आए तो ऐसे में उन, उनके जो जनाजे के साथ वो कोविड प्रोटोकॉल लागू नहीं होता है, ऐसे में उन्हें इजाज़त दिया जाए कि उनका अंतिम संस्कार प्रतापगढ़, जो प्रतापपुर जो कि सिवान ज़िले में है, जहां पैतृक गांव है shahabuddin का, वहां पे किया जाए। लेकिन हाई कोर्ट के आदेश के बाद जो है आईटीओ कब्रगाह में उन्हें दफनाया गया। shahabuddin के बेटे ओसामा और उनके कुछ खास लोग आईटीओ कब्रगाह में मौजूद रहे। आपको हम बताते चलें कि जो ये पूरा प्रकरण चला, shahabuddin क्या जो है कि कोरोना के कारण निधन और उसके बाद टेस्ट रिपोर्ट में आता है कि वो कोविड से पॉजिटिव नहीं थे, ठीक हो गए थे और उसके बाद उनकी मौत हो जाती है। उसके बाद फैमिली वाले जो है कोर्ट की रुख करते हैं और जो उनके लड़के हैं मोहम्मद shahabuddin के, उनका गुस्सा जो है वो आरजेडी पर भी बहुत ज़्यादा है। उनका कहना है कि इस नाजुक समय में जब उनके पिता का शव जो है दिल्ली में पड़ा हुआ है और सिवान वो लाना चाहते हैं, राजद की तरफ से कोई भी पहल नहीं की गई, आगे आकर उनका पक्ष नहीं रखा गया, दबाव नहीं बनाया गया ताकि जो मोहम्मद shahabuddin है, जिन्हें जिन्हें सिवान से काफ़ी प्रेम था, सिवान की जनता ने उन्हें विधायक एमपी बनाया, वहाँ पे उनका सुपुर्द खाक होना चाहिए था, वो ऐसा नहीं हो पाया। आपको हम बताते हैं कि उनके बेटे जो हैं ओसामा, उनके द्वारा क्या-क्या ट्वीट किया गया। सबसे पहले उनके द्वारा ट्वीट किया गया कि पापा की मौत पर राजद परिवार की खामोशी देखकर ऐसा लगता है कि लालू प्रसाद यादव की रिहाई की कीमत मेरे पापा की मौत ही थी। ये बहुत बड़ा आरोप है, ये इतना बड़ा आरोप है जिसकी कामना नहीं की जा सकती थी, कल्पना नहीं की जा सकती थी कि इनका कहना है कि हो सकता है कि इनके पापा के मौत पर लालू यादव की रिहाई, लालू यादव को कुछ दिन पहले ही जमानत मिला है, तो ये बहुत बड़ा आरोप है। उसके बाद वो जो है ट्वीट करते हैं कि हमारे अब्बू की मौत नहीं बल्कि मर्डर हुआ है। सीधे सीधे उनका आरोप है कि कोरोना ने उनके पिता की जान नहीं ली है, उनके पिता की का मर्डर किया गया है।
फिर उसके बाद से इनका ट्वीट आता है, मैं आप सबसे अपील करता हूं दिल्ली वाले साथी दीनदयाल उपाध्याय हॉस्पिटल पहुंचकर मेरी मदद करें, इस वक्त मुझे आपकी ज़रूरत है, ज़्यादा से ज़्यादा पोस्ट शेयर करें, जस्टिस फॉर shahabuddin. एक ट्विटर पर जो है जस्टिस फॉर shahabuddin ट्रेंड भी किया और जित बहुत सारे लोग जो हैं, खासकर अल्पसंख्यक युवा जो हैं, वो shahabuddin के साथ खड़े दिखे और उन्होंने इस shahabuddin के मौत को एक मर्डर करार दिया है। और साथ-साथ ये आरजेडी पर भी बहुत ज़्यादा खफा हैं कि ऐसे नाजुक समय में ओसामा जो कि shahabuddin के बेटे हैं उनका साथ देना चाहिए और shahabuddin को सुपुर्द खाक सिवान में ही करना चाहिए। इन्होंने इस पर दबाव, दबाव भी बनाया और बहुत सारे उनके समर्थक जो हैं वो दीनदयाल हॉस्पिटल पहुंच भी गए। आप वीडियो में देखिए कैसे उनके द्वारा जो है कितना वो नाराज़ हैं सरकार से और shahabuddin का जो जनाजा है उसे सिवान ले जाना चाहते हैं। सुनिए पहले उन लोगों का क्या कहना है।
जितने लोग हैं दीनदयाल उपाध्याय पहुंचे हैं, यहाँ पे लफड़ा हो गया। आप यहाँ भीड़ नहीं रोक सकते हैं, ये बाहुबली shahabuddin है, कोई आम आदमी नहीं है। एक एक आदमी को चुन के बिहार ले जाएंगे हम लोग, एक एक आदमी को उठा ले जाएंगे, एक बंदा नहीं रहेगा। वर्दी का धौंस नहीं दिखाइए, वर्दी का धौंस सब पिछवाड़े में घुस जाएगा। ये बाहुबली shahabuddin को आप मारे हैं आप लोगों ने, आप लोग हत्यारे हो। साला साहब को मार दिया सब साला, ये तिहाड़ का जेल सब साला मिलके। बताइए कोई आम आदमी थे वो?
तो जैसा कि आपने सुना कि सा-, shahabuddin का जो है समर्थक जो हैं उनके मौत के बाद उनके जनाजे को सिवान ले जाना चाहते हैं, जहां पर उन्हें सुपुर्द खाक किया जाए। वही आगे ट्वीट हम देखते हैं जिसमें ओसामा जो हैं वो लिखते हैं, जब तक अब्बू जिंदा थे तब तक युवा नेता से लेकर बड़े नेता सबसे सबने फ़ायदा उठाया और जब आज उनकी हत्या कर दी गई तो मैं अकेला ही लड़ रहा हूँ। जब तक जिंदा थे तब तक सबने फ़ायदा उठाया, लेकिन जैसे ही चले गए तो लोगों ने मेरे परिवार को अकेला छोड़ दिया। जस्टिस फॉर shahabuddin. ये इनडायरेक्टली आरोप है राजद परिवार पर, लालू फैमिली पर। इसमें लिखा हुआ है कि जब तक अब्बू जिंदा थे युवा से लेकर बड़े नेता तक सबने उनका फायदा उठाया, यानी कि सीधे सीधे ये आरोप है लालू यादव और तेजस्वी यादव पर कि सबने उनका फायदा उठाया, सब उस समय साथ रहते थे और जब आप आज वो छोड़ के चले गए तो सबने किनारा कर लिया, यानी कि मुश्किल वक्त में कोई नहीं पूछने आ रहा है। जब तक shahabuddin थे तब तक सब कोई पूछने आता था, उनका, उनके पास हाजिरी लगाता था लोग, लेकिन उनके जाने के बाद उन्हें लोग अकेला छोड़ दिए।
उसके बाद जो है वो दे फिर ट्वीट करते हैं, जो आज हमारे साथ खड़ा है वो सोशल मीडिया पर इस हैशटैग को ट्वीट करे, आवाज़ दो हम सब एक हैं, जस्टिस फॉर shahabuddin. इसके बाद जो है आपको बता दें कि अगला ट्वीट है कि मुझे उम्मीद है कि अगर शासन प्रशासन मेरा साथ नहीं देगा तो उनको ताकत देने वाली जनता मेरा साथ जरूर देगी। और अंत में उन्हें जनता पर विश्वास है, क्योंकि जनता ने ही shahabuddin को विधायक और एमपी बनाया था, तो जनता पर वो बोल रहे हैं, विश्वास है। अगला ट्वीट है कि अगर हमारे अब्बू डॉक्टर shahabuddin साहब अपनी जन्मभूमि सिवान में दफन नहीं हुए तो तेजस्वी यादव की राजनीति हमेशा के लिए ज़मीन में दफन हो जाएगी इंशाअल्लाह। तो ये जो है ये बहुत बड़ा ये एक तरह से चेतावनी है तेजस्वी यादव के लिए। हालांकि वो आईटीओ दिल्ली के कब्रगाह में ही उनको दफन किया गया है और उनके बेटा सिर्फ एकदम चैलेंज करते हैं कि अगर आ, नहीं किया गया सिवान में उन्हें सुपुर्द खाक तो तेजस्वी की राजनीति सुपुर्द खाक हो जाएगी, तो सिवान में उनको दफन नहीं किया गया है। अब देखने वाली बात है कि ओसामा जो है, जिनकी इतनी नाराज़गी है आरजेडी से, और आरजेडी से होना स्वाभाविक भी है क्योंकि shahabuddin जो है आजीवन आरजेडी से ही जुड़े रहे, लालू यादव के ही करीबी रहे, लालू यादव के ही विश्वासी बने रहे। वही अगली ट्वीट जो उन्होंने किया है, अगर shahabuddin साहब की जगह कोई यादव हो तो अब तक तेजस्वी सारे विधायकों को लेकर दिल्ली पैदल आ गया होता। बहुत बड़ा आरोप लगातार जो है वो तेजस्वी पर ओसामा आरोप लगाते जा रहे हैं कि अगर कोई यादव होता तो अपने सारे विधायकों को लेकर वो दिल्ली आ गए होते। यानी कि अल्पसंख्यक समुदाय से हैं, केवल वोट लेना चाहते हैं और ज़रूरत पर जब आज shahabuddin के परिवार पर बहुत बड़ा एक आफत टूट पड़ा है, उस समय कोई नहीं मदद करने को आ रहा है। यानी कि जातिवादी होने का आरोप जो है वो ओसामा के द्वारा लगाया जा रहा है तेजस्वी यादव एंड लालू फैमिली पर। वही आपको हम बताएं कि जो अंतिम ट्वीट है घंटा पहले, मैं यह नहीं करता कि मेरे को फॉलो करो, मेरी पोस्ट को शेयर करो। आप सबसे इतनी ही गुजारिश है कि सब लोग एक साथ मिलकर मेरे अब्बू के लिए आवाज़ उठाएं। हमने जिन लोगों पर भरोसा किया वो बिक चुके हैं, भरोसा किया जिन पर वो बिक चुके हैं, यानी कि लालू फैमिली पर जो है वो बहुत बड़ा आरोप लगाया गया है कि इसमें कहा गया है कि आ, इसमें कहा गया है कि आपको बता दें कि जो भी हम जिस पर हमने विश्वास किया वो बिक चुके हैं, वो हमारे विश्वास के काबिल नहीं रहे। जो मुश्किल वक्त था उस समय हमको बेच दिया गया है और इतना आरोप लगाया गया है कि लालू यादव के जमानत जो है वो shahabuddin को मौत को रखा गया और यही बिकने का आरोप है तेजस्वी पर। राजनीति खत्म होने का, वो दफन हो जाने का वो आ, उनको एक तरह से लानत देते हैं कि अगर उनके पिता का अंतिम संस्कार सिवान में नहीं हुआ तो तेजस्वी यादव की राजनीति का अंतिम संस्कार हो जाएगा, लेकिन shahabuddin का जो है सुपुर्द खाक वो दिल्ली के आईटीओ कब्रगाह में किया गया है।
वही देखिए कि आगे लगातार ट्वीट किया गया है, फिर ट्वीट किया गया है, आज हमारे साथ आरजेडी का एक भी नेता खड़ा नहीं दिख रहा है। पहले हमारी हमारी लड़ाई आरएसएस बीजेपी से थी, अब आरजेडी से भी होगी, यानी कि खुला विद्रोह है। ये ओसामा जो है shahabuddin के बेटे, उनका खुला विद्रोह है कि अब हमारी लड़ाई जो है आरजेडी से भी होगी। पहले आरएसएस बीजेपी से थी, लेकिन इस मुश्किल वक्त में जिस तरह साइड किया गया है, काम निकाल कर जिस तरह अलग कर दिया गया है shahabuddin को, उससे जो है shahabuddin परिवार जो है काफ़ी नाराज़ है, उनके समर्थक भी काफ़ी नाराज़ हैं और उनका साफ कहना है कि अब हमारी लड़ाई जो है आरएसएस बीजेपी के अलावा आरजेडी से भी होगी। वही अगला ट्वीट है, या shahabuddin का आरजेडी ने लालू के बदले सौदा किया है, आपकी क्या राय है? यानी कि इसे रिट्वीट किया गया है कि लालू के बदले shahabuddin जी का जो है वो सौदा किया गया है, ऐसा कहना है ओसामा का। फिर आगे का ट्वीट है, भले ही मुसलमान को निशाना बनाकर प्रधानमंत्री बना हो, लेकिन बंदे ने बर्बाद करने में भेदभाव कभी नहीं किया। ये जो है ये इनडायरेक्टली जो है ये पीएम पर, पर मोदी पर ये इनका कमेंट है। लेकिन अगर हम पूरा लब्बो लुआब देखें तो जो ओसामा जो हैं वो आरजेडी से बहुत ज़्यादा खफा हैं। उनका कहना है, उनका जो कहना है कि लालू यादव के जमानत के एवज में shahabuddin की जान ली गई, मर्डर किया गया उनका। अगर उनके पिता का सुपुर्द जो सुपुर्द खाक है वो सिवान में नहीं होता है, दफन सिवान में नहीं होता है, तो तेजस्वी यादव की राजनीति दफन हो जाएगी। और अब जो है उनका पहले लड़ाई आरएसएस बीजेपी से था और अब आरजेडी से होगी, तो काफ़ी नाराज़गी है। और आरजेडी जो है वो ट्वीट कर रहा है, लेकिन अभी तक सबसे बड़ी बात उनके बड़े नेताओं द्वारा कुछ भी नहीं कहा गया है। और shahabuddin जो कि शुरुआत से लेकर 1990 से लेकर और अभी तक, जब तक वो जीवित रहें, जब तक वो राजनीति में रहें, लालू यादव के साथ ही रहें। और ऐसे में जब मुश्किल वक्त है तो उनका साथ रहना जरूरी था, आरजेडी का साथ आना जरूरी था। अगर यही ओसामा ने कहा कि यही अगर एक यादव के साथ ऐसा हुआ रहता तो तेजस्वी यादव सारे अपने विधायक लेकर दिल्ली पहुंच जाते, लेकिन मेरे पिता के साथ वैसा नहीं हुआ। सभी ने फ़ायदा उठाया, जब तक थे सभी ने फ़ायदा उठाया। आज वो चले गए तो सभी जो है पूछने तक नहीं आ रहे हैं, उनको अकेला छोड़ दिए हैं। एक पिक्चर जो ट्रेंड कर रहा है ओसामा का कि अकेले वो खड़े हैं दीन दीनदयाल उपाध्याय हॉस्पिटल के सामने, और जितने भी ज़्यादातर जो अल्पसंख्यक युवा हैं वो काफ़ी इस फोटो को इमोशनल मान रहे हैं और इमोशनल है भी कि shahabuddin इतना बड़ा शख्सियत, इतना बड़ा बाहुबली, जो कि उनका कहीं रहना ही एक बहुत बड़ा, कहीं पहुंच जाना ही एक धमक से सारा जो इलाका जो है जान जाता था कि shahabuddin आए हैं। और उनके अंतिम समय में उनके बेटे अकेले उनके आ, क्रियाक्रम के लिए, सिवान लाने के लिए लड़ते रहें और कोई उनके साथ नहीं रहा, ना पार्टी का, ना ही कोई जो बड़ा जो अल्पसंख्यकों का रहनुमा बनता है वो भी नहीं आया उनके साथ। तो ये तोड़ने वाला समय है और यही समय है कि कहा जाता है कि दुख का जब समय आता है तभी अपनों की पहचान होती है कि कौन आपके अपने थे और कौन जो था जो आपसे सिर्फ मतलब से टिका हुआ था। तो आ, जो वास्तविकता है उनसे जो shahabuddin की फैमिली है वो रूबरू हो रही है, उन्हें एहसास हो रहा है कि उनके पिता का सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक फ़ायदा उठाया गया और जब वो नहीं रहे उनको पूछने के लिए कोई नहीं आया। और अंततः उनका जो सुपुर्द खाक जो है अपने सरजमी सिवान के प्रतापपुर गांव में नहीं हो पाया, दिल्ली के आईटीओ कब्रगाह में ही करना पड़ा। तो जितने भी समर्थक हैं उनके लिए काफ़ी दुख और अफसोस की बात है कि shahabuddin की अंतिम मुराद हर एक व्यक्ति की होती है कि जहां उसने जन्म लिया, जहां उसकी कर्मभूमि है, वहीं की मिट्टी में उसे दफन कर दिया जाए। ये पूरा नहीं हो पाया। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।